राज्य की सीमा से लगने वाले पड़ोसी राज्यों के जिले पंजाब दो जिले फाजिलका एवं मुक्तसर उत्तर प्रदेश दो जिले आगरा एवं मथुरा गुजरात के पांच जिले कच्छ, बनासकांठा, साबरकांठा, पंचमहाल, दाहोद हरियाणा आठ जिले सिरसा, फतेहाबाद, हिसार, भिवानी, महेंद्रगढ़, रेवाड़ी, गुड़गांव, मेवात मध्य प्रदेश दस जिले झाबुआ, रतलाम, मंदसौर, नीमच, शाजापुर, राजगढ़, गुना, शिवपुरी, श्योपुर, मुरैना। राज्य के चार जिले ऐसे हैं जो दो से दो राज्यों की सीमा से लगते हैं, जो निम्न है। पहला जिला हनुमानगढ़, पंजाब और हरियाणा। वही दूसरा जिला भरतपुर, हरियाणा और उत्तर प्रदेश। तीसरा जिला धौलपुर, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश। चौथा और अंतिम जिला बांसवाड़ा, मध्य प्रदेश और गुजरात। राजस्थान के दो जिले से हैं जो राज्य और देश ऑन दोनों की सीमा से लगते हैं, वह है गंगानगर जिला पंजाब राज्य से तथा पाकिस्तान देश के साथ सीमा लगती है। बाड़मेर जिला जिसकी सीमा गुजरात राज्य से एवं पाकिस्तान देश से स्पर्श करती है। कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश राज्य के दक्षिणी हिस्से को स्पर्श करती करती हुई बांसवाड़ा और डूंगरपुर से गुजरती है। यह बांसवाड़ा के कुशलगढ़ शहर के बीचों बीच या मध्य से गुजरती है। राजस्थान कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है। पाली जिले की सीमा प्रदेश के सर्वाधिक आठ जिलों उदयपुर, राजसमंद, सिरोही, जालौर, बाड़मेर, नागौर, अजमेर एवं जोधपुर को स्पष्ट करती है। नागौर जिले की सीमाएं राजस्थान के सात जिलों अजमेर, जयपुर, सीकर, चूरू, बीकानेर, जोधपुर एवं पाली से लगी हुई है। राजस्थान के कोटा बूंदी जिलों के मुख्यालयों के मध्य सबसे कम दूरी छियालीस किमी है। राज्य का सबसे बड़ा नगर जयपुर एवं सबसे छोटा नगर बोरखेड़ा जिला बांसवाड़ा है। राज्य का सबसे उच्चतम बिंदु गुरु शिखर जिसकी ऊंचाई 1722 मीटर है, जबकि सबसे निम्नतम बिंदु सांभर झील है, जिसका क्षेत्र समुद्र तल से भी नीचा है। राज्य का सबसे नजदीकी बंदरगाह कांडला बंदरगाह गुजरात राज्य में स्थित है।